आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, let's discuss the question and the question says that L, M, N, O and P are sitting in a line facing east. L and M are sitting together, N is sitting at north end and O is sitting at south end. P is the neighbor of M and N who is third from the north end. चलिए देखते हैं बच्चे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। हमसे कह रहा सर पांच लोग हैं एक सीधी पंक्ति में, सारे के सारे east की ओर देख रहे हैं। एक सीधी पंक्ति में पांच लोग हैं, सारे के सारे east की ओर देख रहे हैं। हमने पांचों लोगों को ड्रॉ कर दिया यहाँ। आगे हमसे कह रहा है L and M are sitting together. L और M साथ साथ बैठते हैं, तो इस बात को रफली लिख ले, L और M साथ साथ बैठते हैं, ऊपर नीचे हो सकते हैं। N is sitting at north end, north end ऊपर होता है, ये कौन हो गया, N हो गया। And O is sitting at south end, south end में बच्चे कौन आ गया, O आ गया। P is the neighbour of and M and N, P को M और M N का पड़ोसी होना बच्चे, तो P यहीं पे आएगा तभी P M और N का पड़ोसी हो पाएगा। और M से किसको ज्वाइंट कर दें, L को, क्योंकि M और L साथ साथ बैठते हैं। तो पूरा का पूरा डायग्राम हमारे पास बन के तैयार हो गया। अब हमसे क्वेश्चन क्या कर रहा है, क्वेश्चन में कह रहा है कि sir who is third from the north end, north end से थर्ड कौन सा है। नॉर्थ एंड से थर्ड बच्चे फर्स्ट पे ये आया, सेकंड पर ये आया, थर्ड पे कौन आया, M आया। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा बच्चे, C option, M is the correct answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।